Hello my friend, welcome to Shine the with RG. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ समाज शास्त्र सामाजिक विषमता एवं बहिष्कार के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये चैप्टर आपका बहुत इंपॉर्टेंट है और जो इसके क्वेश्चन है ये पेपर में बहुत बार पूछे जा चुके हैं, तो ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी इसे बहुत ही ध्यान से देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, जाति पूर्वाग्रह को परिभाषित कीजिए। मतलब कि जाति पूर्वाग्रह क्या होता है। तो चलिए देख लेते हैं ये क्या होता है। यह एक समूह अथवा जाति के सदस्यों द्वारा दूसरों के समूह अथवा जाति के बारे में पूर्वकल्पित विचार या व्यवहार होता है, जिसे पूर्वाग्रह या जातीय पूर्वाग्रह कहा जाता है। तो इसमें बताया जा रहा है किसी भी समूह या फिर जाति के सदस्यों के द्वारा किसी अन्य समूह या फिर जाति के बारे में जो पूर्वकल्पित धारणाएं होती हैं, विचार होते हैं, वही पूर्वाग्रह कहलाता है। मतलब कि जैसे कि कोई एक व्यक्ति है, वो किसी दूसरे व्यक्ति को उससे बिना मिले ही, उससे बिना बात करे ही अपने मन में उसके प्रति कुछ भी बना लेता है, बातें बना लेता है या फिर कोई भी धारणाएँ बना लेते हैं, तो इसे ही पूर्वाग्रह कहा जाता है। एक पूर्वाग्रहित व्यक्ति के पूर्वकल्पित विचार सबूत साक्ष्यों से विपरीत सुनी सुनाई बातों पर आधारित होते हैं तथा नई जानकारी प्राप्त होने पर भी बदलने से इनकार करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सामाजिक अपवर्जन या बहिष्कार क्या है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। सामाजिक बहिष्कार वे तौर तरीके हैं जिनके माध्यम से किसी व्यक्ति या समूह को समाज से पूरी तरह घुलने मिलने से रोका जाता है तथा पृथक रखा जाता है। मतलब कि क्या बताया जा रहा है, सामाजिक बहिष्कार वो क्रिया है या फिर वो तौर तरीके हैं जिनके द्वारा किसी व्यक्ति को उसके समाज में घुलने मिलने से या फिर उसके समाज में उठने बैठने से पूरी तरीके से अलग रखा जाता है। सामाजिक बहिष्कार अनैच्छिक होता है, अर्थात बहिष्कार एवं बहिष्कृत लोगों की इच्छाओं के विरुद्ध कार्यान्वित होता है। मतलब कि जो सामाजिक बहिष्कार होता है वो अनैच्छिक होता है, मतलब कि कोई भी नहीं चाहता है कि उसे समाज से अलग किया जाए या फिर उसको समाज से अलग समझा जाए, तो ये एक अनैच्छिक क्रिया होती है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। हम अपने थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं, चलिए देख लेते हैं। हमारा थर्ड क्वेश्चन है, दलित से आप क्या समझते हैं। मतलब कि जो दलित होते हैं उनसे आप क्या समझते हैं। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। दलित शब्द से तात्पर्य उस दुर्बल वर्ग से है जिसकी सामाजिक आर्थिक स्थिति काफ़ी निम्नवत होती है। दलित सदैव अस्पृश्यता एवं सामाजिक भेदभाव का शिकार हो रहे हैं। बल्कि दलित शब्द से तात्पर्य किससे है, उस वर्ग से है जो कि बहुत ही ज़्यादा असहनीय है, दुर्बल है और जिसकी सामाजिक स्थिति और आर्थिक स्थिति दोनों ही बहुत ज़्यादा निम्न होती हैं, बहुत ही ज़्यादा छोटी होती हैं। मतलब कि सामाजिक स्थिति क्या, समाज में दलितों को बहुत ही नीची नज़र से देखा जाता है, उन्हें अलग अलग रखा जाता है। और आर्थिक स्थिति से मतलब है कि उनके पास ज़्यादा धन नहीं होता है, वो ज़्यादा अमीर नहीं होते हैं, तो उनकी दोनों ही प्रकार से बहुत ही ज़्यादा निम्न स्थिति होती है। तो दलित सदैव अस्पृश्यता एवं सामाजिक भेदभाव का शिकार हो रहे हैं। अस्पृश्यता क्या होती है यह हम अपनी पहले वाली वीडियोस में देख चुके हैं कि अस्पृश्यता वगैरह क्या होता है। अगर जो आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो आप वो उन वीडियोस को देख सकते हैं। अस्पृश्यता का शिकार रहते हैं और उनके साथ भेदभाव भी हमेशा से होता आ रहा है। इसका सदैव शोषण किया गया है। भारतीय संविधान में दलितों को अनुसूचित जाति के अंतर्गत रखा गया है। तो ये था हमारा क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी इसे अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अनुसूचित जातियों की दो प्रमुख समस्याएँ बताइए। मतलब कि जो अनुसूचित जातियाँ होती हैं, पिछड़े वर्ग होती हैं, उनकी जो प्रमुख समस्याएँ हैं उनमें से किन्हीं दो समस्याओं का हमें यहाँ पे उल्लेख करना है। तो चलिए देख लेते हैं। अनुसूचित जातियों की दो प्रमुख समस्याएँ निम्नलिखित हैं। तो जो उनकी पहली समस्या है वो है अस्पृश्यता की भावना के कारण अनुसूचित जाति की समाज में काफ़ी निम्नहीन स्थिति रही है। तो अस्पृश्यता क्या होता है, एक बार में हम शॉर्ट फॉर्म में देख लेते हैं। अस्पृश्यता होता है जैसे कि किसी भी नीच जाति को किसी भी कर्मकांडीय धर्म से या फिर कोई भी पूजा पाठ वगैरह से दूर रखा जाता है और उन अस्पृश्य मतलब कि उन छोटे लोगों को इतना ज़्यादा इसके अंतर्गत नीचा या फिर अछूत समझा जाता है कि उनके अगर जो छू भी लेते हैं तो वो लोग अपवित्र हो जाते हैं जो कि पूजा वगैरह कर रहे होते हैं, तो उनको बहुत ही ज़्यादा नीचा समझा जाता है। आज भी समाज में इनके साथ सम्मानपूर्ण व्यवहार में कमी देखी जाती है। मतलब कि तो जो अनुसूचित जातियाँ होती हैं उनके साथ सम्मान पूर्वक व्यवहार नहीं किया जाता है, उनको बहुत ही ज़्यादा अपमानित किया जाता है। जो कि फर्स्ट है इनका समस्या वो यही है। उसके बाद सेकंड समस्या जो है उनकी वो है, उसके बाद इनका नेक्स्ट पॉइंट है अनुसूचित जाति की आर्थिक समस्या भी है, क्योंकि पहले इन्हें इच्छानुसार व्यवसाय चुनने की आज़ादी नहीं थी, भूमि पर अधिकार नहीं था। बाकी जो अनुसूचित जाति होती थी पहले तो उन्हें अपना काम अपनी इच्छा के अनुसार नहीं चुनने दिया जाता था, बल्कि उन्हें ऐसे ही छोटे मोटे ही काम कराए जाते थे, जिससे कि उनका जो आर्थिक स्थिति थी वो कभी भी सही नहीं हो पाती थी, वो हमेशा ही गरीब रहते थे और उनका किसी भी भूमि वगैरह पर अधिकार नहीं होता था, वो सिर्फ दूसरों के वहाँ घर पर काम करके ही अपना गुजर बसर करते थे। तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन है हमारा अन्य पिछड़े वर्ग दलितों या अनुसूचित जातियों से कैसे भिन्न है। बाकी जो अन्य पिछड़े वर्ग हैं वो दलितों से या फिर अनुसूचित जातियों से कैसे भिन्न है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। दलित से तात्पर्य अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के सर्वाधिक पिछड़े समूहों से है। मतलब कि दलित वे होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा पिछड़े होते हैं। ये वर्ग अस्पृश्यता एवं सामाजिक भेदभाव का शिकार रहते हैं। इसके विपरीत जातियों का एक काफ़ी बड़ा समूह ऐसा भी है जो निम्न तो समझा जाता है परंतु उसके साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है और उन्हें ना तो अछूत माना जाता है, उन्हें अन्य पिछड़ा वर्ग कहा जाता है। हैं वो बहुत ही ज़्यादा नीचे समझे जाते हैं, उन्हें अस्पृश्यता और सामाजिक भेदभाव का सामना करना पड़ता है। परंतु जो अन्य पिछड़े वर्ग हैं वो निम्न तो समझे जाते हैं लेकिन उनके साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाता है, वो ज़्यादा नीचे नहीं समझे जाते हैं, ना ही उन्हें अछूत माना जाता है, वो केवल पिछड़े वर्ग में आते हैं। तो ये थे हमारे most important question. I hope आप लोगों को समझ में आ गए होंगे, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। तो अगर जो आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ से लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। Thank you, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।